दियर स्टूरेंट्स वेलकम आज दिस वीडियो देवी चसीं टीचिंग ओफ फाइन आर्स दा जड़ा लेसन प्लैन है वो की वें बनाना हो डिसकस करांगे यह डिसकस्यन लेसन है जड़ा जनरल लेसन होदा फॉर्मेट भी सेम हुन दे पहला तुसी अपना रोल नंबर लिखना है फिर तो अड़ा सब्जेक्ट की है ते टॉपिक की है जिमेद दिर्च है टाइपोग्राफी केड़ी क्लास दा ले रहे हूँ एड़्स दा डेट पाऊंगे इत्थे डिूरेशन 35-40 मिनिट्स फिर इंस्ट्रक्शनल एड एड़ जेड़े लेसन प्रेंदा फॉर्मेट है तो उसी सेम रखना है जेड़े पहला थोनों करवाएगे ने जिमेद दिर्च पहला जनरल एड़्स जिमेद की क्लास रूम, चॉक, डस्टर, पॉइंटर सारा कुछ ही लिखोंगे फिर स्पैसिफिक एड PPT related to the topic typography क्योंकि एडिस्केशन लेसन है इस करके बच्चे ने देविच की लिए है PPT लई है तो अड़कुल कोई चार्ट भी हो सकता है कोई pictures भी हो सकती है जेकर इना ड़कुल कोई original theme है तो अड़कुल तो तुसी ओ भी show कर सकते हूं फिर अगी है objectives फिर तुसी एथे जेड़े general objectives ने हो लिखने है general objectives दे विच्चे में पहला knowledge narrated फिर understanding narrated फिर skill नाल फिर application नाल ये depending कारदा है तो अड़े college वाले केड़ा जेड़ा format है हो लाई का रहे है तुसी बच्चे हो दे according लिखने है जेकर knowledge understanding skill ते application ने है ता तुसी येनू cut off करके अपने जेड़े तिन चार general aims ने हो तुसी ये थे लिखने है ने aims कहलो जो objectives कहलो फिर तुसी जेड़ी previous knowledge आउनू test करने previous knowledge देले तुसी दो कॉलम्बन आणे ने जी दे विच एक side question ते दूसरी side answer लिखोंगे बट जेड़ा ये lesson plan मेरे कोड़े दे विच जस्ट questions लिखे हो ने पर ये भी तुसी बच्चे अपने college ने फॉलो करने है ने mostly जेड़ा college ने दो कॉलम्बन आणे है एक side question ते दूसरी side answer लिख दिया है ते previous knowledge टेस्ट करने बाद तुसी अपने टॉपिक है उन्हों तुसी ने अनाउंस कर देना है ते फिर तुसी अपने जड़ा अगों टॉपिक है उन्हों शुरू करना है एदले तुसी अपने जड़े चार कॉलम्बन ने उबना लेने है जिम्हें के तुसी यह से देख रहे हूं पहला कॉलम subject matter दा दूसरा people teacher activity तीसरा people activity चोथा teaching aid ते blackboard दा हुन ए जड़ी notebook है बचे तुसी देख रहे हूं वह स्तरी के नाल लंबी है हुन तुसी देखने है भी तो अड़ी जड़ी notebook है जिता S3 के नाल लंबी है था तो अड़ी चार कॉलम एदा ही बनवा रहे हैं ते जेकर S3 के नाल लंबी है ता दो कॉलम एदर ते दो कॉलम तुसी ने एदर बनाने है सब्जेक्ट मैटर दे वीचे तुसी लिखना है टाइपोग्राफिव बारे ते फिर तुसी ओनों किस तरीके नाल एक्स्प्लेइन करना है दे प्यूपल टीचर विल एक्स्प्लेइन यूजिंग लेक्चर मेथड जा तुसी ब्लैकोड यूज कार रहे हूं जा कोई होड तरीक है था ओडिकोल फिर एथे प्यूपल एक्टिविटी प्यूपल वे लिसन केरफुली एंड राइट ऑन दियर नोटबुक्स एथे तुसी अपना जड़ा टॉपिक है ओधी जड़ी पिक्चेर हो एथे लगाऊंगे आगे लिए पर इस ते सेम जड़े चार कॉलमने उसरी के लिए चलने है सब्जेक्ट मैटर, प्यूपल चीचर अक्टिविटी, प्यूपल अक्टिविटी एंड टीचिंग एड ते ब्लैक वोर्ड एधे तुसी अपना सब्जेक्ट मैटर ही लिखा है टॉपिक के तो अड़ा कोई भी है तो एधे तुसी ओनों किस मैथर देनाल करवा रहे हूं सब्जेक्ट मैटर भी थोड़ा क्लियर नजर आ रहे है ते प्यूपल टीचर अक्टिविटी, प्यूपल अक्टिविटी, जिकर तुसी ब्लैक वोर्ड ते लिख रहे हूं ता विजारती ओस टाइम की करनगे अपनी कापेंड पर नोट करनगे, ते विल नोड़ान आउन नोटबुक्स, if you are explaining, they will listen carefully, ते तुसी एस गाजन ते आंधिचे रखना है तो अड़े लेसन प्लैन आ फ्यूचर दे विच्छी होना चाहिदा, ते अदर तुसी जड़े कोई भी टीचिंग एड या कोई तुसी ब्लैक वोर्ड है थे हो हो, जरूर लगाना है, पूरा ते लेसन आनों स्तिरी के नाली प्लैन करना है, अगले पेज ते तुसी फेर उद्धा ही, कॉंटिन्यू कार लेना है, सब्जेक्ट मैटर, प्यूपल टीचर अक्टिविटी, प्यूपल अक्टिविटी दे, टीचिंग एड, ब्लैक पूर्ड, मैं ते, हैपी निव येर, मतल् जिना को पाठ पड़ा आचुके, ओधे बीचे तुसी जेड़े तिन-चार कोशिन होते लिखलाने, तेना अंसर एथे, नहीं लिखोंगे, रीकाप्टिलेशन दो बात, तुसी एज इज फेर जेड़ा अपना लेसन आनों कॉंटिन्यू कार लेना, चार कॉलंब बनाने ने सब्जेक्ट मैटर, प्यूपल टीचर अक्टिविटी, प्यूपल अक्टिविटी, टीचिंग एड़े ब्लैकवर्ड, एथे जिम टाइपोग्राफ, ते उदे विचे होर तो अडिकोल न ओना, लेटेड किस तरह ने कोई पिक्चिर्स ने, जा ब्लैकवर्ड दे लिखन द जिवें चेव अल्फाबेट्स आ गया, लोगोस आ गये होने, ये अल्फाबेट्स ने, ते इहे लोगो आ गया, तुसी देखना भी तो अड़े टापिक, ते विचे की की चीज़ा है इनकलिवर्ड हुन दियाने, ओधे कॉर्डिंग तुसी जड़ा अपना लेसन प्लैन है इस चेव सज़्जेक्ट मैटर देविचे लिखोंगे, तो उसे तरीके ना पड़ होना है, ते बच्चे जी में तुसी पड़ा आरे हों उसे तरीके ना ली हो, कोई ब्लैक बोड दे लिखन वाला काम में हो कापिय है ते लिखन गे, समझा आरे हो तो तो ते आननल समझनग ते उस बात उसी बच्चे ना जोड़ा होंवर्क है हो साइन करने, राइट यूर नेम, creativity with the help of typography, make one poster, तो उसी जड़ा होंवर्क है क्योंके तो अड़ा ज़ा, फाइन आर्स से सब्जक्टी है इस तरह ना जीदे विचे सारी creativity है, सारा कम किया करन वाल है, हत्थी करन वाल ह तुम अमीद कर दिया है, यह वीडियो तो अडली helpful रहेगी, thanks for watching